अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इसमें जो सबसे पहले है वो है नीम की खली का fertilizer. नीम की खली का fertilizer के लिए आपको नीम की खली बाज़ार से लानी पड़ेगी, जो कि किसी भी पंसार से बआसानी मिल जाती है। आप नीम की खली को एज आ केक यानी कि इसका पीस या फिर पाउडर फॉर्म दोनों सूरतों में यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप नीम की खली को रात को एक गिलास पानी में दो चम्मच नीम की खली को डालकर अच्छे से मिक्स करके फिर आप इसको ढाँप कर पूरी रात के लिए रख दीजिए। अगर आप इसको बाल्टी या किसी ज़्यादा बर्तन में बना रहे हैं तो इसके लिए आपको नीम की खली की मिकदार भी ज़्यादा करनी होगी। तो आप इसको भी बाल्टी को अच्छे से ढाँप कर पूरी रात के लिए रख दीजिए। और सुबह में जब नीम की खली का fertilizer रेडी होगा तो आपने इसको डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, बल्कि आपने एक हिस्सा नल वाला पानी यूज़ करना है। नल वाला पानी यूज़ करने के बाद इस fertilizer को आप मनी प्लांट में बहुत अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। मनी प्लांट में fertilizer देने से पहले आपको ये देखना होगा कि इसकी जो सतह हो वो खुश्क होनी चाहिए। कोई भी fertilizer या किसी भी fertilizer को यूज़ करने से पहले पौधे की सतह का खुश्क होना बहुत ज़रूरी होता है। इस तरह ये जो fertilizer होते हैं पौधे पे अच्छे असरअंदाज होते हैं। नेक्स्ट है गाय का गोबर काउ डंग fertilizer, जो कि paudhon की हेल्थ के लिए अच्छा है। आपको इसके लिए कैसा fertilizer यूज़ करना होगा जो तकरीबन अच्छे से डीकम्पोस्ट हो चुका हो। गोबर की खाद को जो कि अच्छे से डीकम्पोस्ट हो चुका हो वो आप रात में आधी बाल्टी पानी में पाँच से छः चम्मच डालिए और फिर इसको भिगो कर रख दीजिए। जब आप इसको भिगो कर पूरी रात के लिए छोड़ देंगे तो ये रेडी होगा और फिर जब सुबह आप इसको यूज़ करेंगे तो ये आपके पौधे पर हैरत अंगेज़ असर दिखाएगा। इसके लिए आपको डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, बल्कि नल का जो पानी है घर में यूज़ होने वाला, एक हिस्सा आपने वो पानी ऐड करना है। और इसके बाद आप इसको चाइनीज़ मनी प्लांट, घर में इंडोर जितने भी प्लांट हैं उन पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन किसी भी पौधे पर ये fertilizer देने से पहले आपने कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जिसमें से ये सबसे पहले है कि आपको पौधे की सतह का खुश्क रखना ज़रूरी है और fertilizer आपने हमेशा शाम के टाइम पे ही paudhon को देना है। शाम के टाइम पर देने वाला fertilizer पौधे पे बहुत अच्छे तरीके से इफ़ेक्ट करता है।
अगर आप इसको पुदीने के पौधे में इस्तेमाल करेंगे तो पुदीना बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करेगा, ना सिर्फ ग्रो करेगा बल्कि आप देखेंगे कि इसके जो पत्ते हैं वो बेतहाशा खूबसूरत होंगे। नेक्स्ट है ऑनियन पील्स, pyaz ke chilke, वो प्याज जो हम अपने घर में खाने के तौर पर यूज़ करते हैं। तो किचन में जो वेस्ट के तौर पर pyaz ke chilke होते हैं वो आप एक गिलास पानी में रात को डालकर भिगो दीजिए और फिर इसके लिए आप तकरीबन तीन से चार प्याज ले सकते हैं। इसके छिलकों को आप भिगोने के बाद रख दीजिए और सुबह जब इसका fertilizer रेडी होगा तो डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, आपने एक हिस्सा पानी इसमें ऐड करना है। और एक हिस्सा पानी ऐड करने के बाद अब आपके घर में जितने भी फूलों वाले पौधे हैं आप उनमें अप्लाई कर सकते हैं। जब आप इसको अपने घर में लगे हुए तमाम फूलों वाले पौधों में डालेंगे तो इससे ना सिर्फ आपके पौधों में बेतहाशा फूल लगेंगे, उस पर नई नई कलियां आएंगी, बल्कि आपके पौधे की ग्रोथ हैरत अंगेज़ तौर पे बढ़ जाएगी और उस पर फूल बेतहाशा आएंगे। तो आप onion peel fertilizer अपने फूलों वाले प्लांट पर ज़रूर अप्लाई कीजिए, लेकिन इससे पहले उसकी सतह का खुश्क होना ज़रूरी है। नेक्स्ट है banana peel. Banana peel एक ज़बरदस्त fertilizer है जिसमें वो तमाम अज्जा मौजूद होते हैं जिनकी paudhon को ज़रूरत होती है। इसके लिए आप केले के तीन से चार केलों के छिलके लेकर उनको काट लीजिए और उनको एक जार या फिर एक गिलास पानी में जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसमें डाल दीजिए। आपने इन छिलकों को एक गिलास पानी में रात को डालकर भिगो कर रख दीजिए और फिर सुबह जब आप देखेंगे तो banana peel का ये fertilizer एकदम रेडी होगा। अब आप इस fertilizer को अपने पौधों पर अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपके पौधों की तमाम ग़िज़ाई अज्जा पूरी होंगी और आपके पौधों में जितनी भी पोटाशियम और नमकियात और मादनियात की कमी होगी वो सब पूरी होगी। और आपने इसको डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, आपने इसमें एक हिस्सा सादा पानी, नल वाला पानी यूज़ करना है। और फिर आप इसको अपने गुलाब के पौधों में भी डाल सकते हैं और अपने घर में रखे हुए फूलों के पौधों में अप्लाई कीजिए। आप अगर जब इसको गुलाब के पौधों में डालेंगे तो गुलाब के पौधों की ग्रोथ ना सिर्फ बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी बल्कि आप देखेंगे कि इसके पत्तों में या इसके जो तने पतले हैं वो भी थिक हो जाएंगे और पौधे की ग्रोथ हैरत अंगेज़ तौर पर ना सिर्फ बढ़ जाएगी बल्कि इस पौधे पे फ्लावरिंग भी बेतहाशा होगी और ये आपके पौधे की तमाम ग़िज़ाई अज्जा को पूरा करता है, जिससे उसकी हेल्थ अच्छी हो जाती है। नेक्स्ट है egg shell fertilizer. Egg shell fertilizer एक ऐसा fertilizer है जो paudhon पर जादुई तौर पर काम करता है। आप इसके लिए जो घर में अंडे यूज़ होते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं और उसको एज आ पाउडर फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। आप इस अंडे के छिलकों को हाथों से क्रश भी करके यूज़ कर सकते हैं। इन अंडों के छिलकों को हाथों से क्रश करने के बाद इनको पाउडर फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप इन अंडों का जो क्रश है इसमें तमाम कैल्शियम पाई जाती है, जो कि paudhon की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप जानते हैं कि paudhon को अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो वो ज़्यादा हेल्थफुल नहीं होते। तो रात में आप थोड़े से अंडों के छिलके लेकर एक जार में डाल दीजिए और उसमें पानी ऐड कर दीजिए और इसको अच्छे से किसी मलमल के कपड़े से ढांप कर रख दीजिए, या फिर आप इसको किसी भी हवा बंद टाइट जैसा भी वो ढक्कन होता है उससे भी इसको टाइट करके बंद करके रख सकते हैं, जिसमें से हवा का गुज़र ना हो। तो सुबह के टाइम पे जब ये fertilizer रेडी होगा आपने डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, आपने एक हिस्सा सादा पानी यूज़ करना है और फिर आप इसको मनी प्लांट के पौधे पर अप्लाई कीजिए। तो आप देखेंगे कि आपका मनी प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। आपके मनी प्लांट में कैल्शियम की जितनी भी कमी होगी वो सब पूरी होगी और आपके मनी प्लांट के जो पत्ते हैं वो हरे होंगे, उनके जो साइज़ हैं वो इंक्रीज़ होंगे, बड़े-बड़े हो जाएंगे और इसकी जो तने हैं वो भी काफ़ी हेल्पफुल हो जाएंगे और आपका मनी प्लांट काफ़ी हद तक बुशिस हो जाएगा। नेक्स्ट है राइस वाटर। जी हाँ, चावल का पानी, वो चावल जो हम अपने घर में खाने के लिए यूज़ करते हैं। जब हम चावल को पकाने से पहले धोते हैं तो उसका जो पानी होता है वो paudhon की हेल्थ के लिए अच्छा होता है। आप रात में एक गिलास पानी में तीन से चार चम्मच चावल डालकर भिगो दीजिए और इसको पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए। आप इसको हवा बंद जो जार है उससे ढाँप कर रख सकते हैं और सुबह के टाइम पर ये चावल का जो fertilizer है वो एकदम रेडी होगा।
आप इस fertilizer को अपने घर में लगे हुए तमाम पौधों पर अप्लाई कर सकते हैं। ये paudhon की हेल्थ के लिए बहुत ज़बरदस्त है। और जब आप सुबह में इसका जो पानी होगा इसको आपने छान कर अच्छे से फिर यूज़ करना है। और आपने यूज़ करने से पहले इसमें एक हिस्सा पानी, नल का पानी यूज़ करना है और फिर इसको यूज़ करना है। आप इसको मनी प्लांट में डालिए तो इससे आपके मनी प्लांट के जो पत्ते हैं वो शाइनी हो जाएंगे और बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ होगी। इसके अलावा मनी प्लांट में जितने भी इसके फंगस और जितनी भी बीमारियां अटैक करती हैं वो भी काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी और आपका मनी प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करने लग जाएगा और इसके पत्तों का साइज़ भी इंक्रीज़ होगा। आप इसको मनी प्लांट में यूज़ कीजिए और फिर इसके हैरत अंगेज़ रिज़ल्ट पर आप हैरान हो जाएंगे। इसके अलावा बल्ब से ग्रो होने वाला जो पौधे होते हैं उन पर भी आप इस fertilizer को अप्लाई कर सकते हैं। आप इसको रोज़ प्लांट में भी यूज़ कीजिए, इससे गुलाब के पौधे पे बहुत अच्छे अफेक्ट आएंगे और वो बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। इसके अलावा आपके paudhon पर जितने भी मसाइल होंगे वो भी हल हो जाएंगे और आपके पौधे अच्छे से ग्रो करने लग जाएंगे। इन तमाम fertilizer को अप्लाई करने से पहले चंद हदायत हैं जिन पर आपको अमल करना बहुत ज़रूरी होगा। नंबर वन पर यह है कि जब भी paudhon को फर्टिलाइज़ करें आप हमेशा शाम के टाइम पर कीजिए, दिन में कभी भी fertilizer मत दीजिए। और आप इन तमाम fertilizer को पंद्रह दिन में सिर्फ एक बार यूज़ कर सकते हैं और महीने में दो बार। इसके अलावा अगर आपको इनके हवाले से कोई क्वेश्चन पूछना हो आप comment सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको उनका ज़रूर आंसर दूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरी वीडियो पर आने का आपका बहुत शुक्रिया।